Punjab के अमृतसर में इटली के मिलान से पहुँची एक चार्टर्ड फ्लाइट के 125 यात्रियों के Corona Positive मिलने पर बवाल मच गया। इस फ्लाइट से कुल एक यात्री वहाँ पहुँचे, जिनमें 125 की कोरोना रिपोर्ट पॉजिटिव आने के बाद एयरपोर्ट पर बवाल मच गया, क्योंकि एयरपोर्ट के अधिकारी Corona Positive यात्रियों को क्वारंटीन सेंटर भेजने की तैयारी करने लगे, जिसका यात्रियों को लेने वहाँ पहुँचे उनके रिश्तेदारों ने कड़ा विरोध किया। हंगामा कर रहे लोगों ने एयरपोर्ट प्रशासन पर उनके रिश्तेदारों की जान से खिलवाड़ करने का आरोप लगाया। हंगामा कर रहे लोगों ने अमृतसर एयरपोर्ट पर हुई कोरोना जांच पर भी सवाल उठाए।
ਨੈਗੇਟਿਵ ਦਿਖਾ ਕੇ ਜਹਾਜ਼ਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਿਠਾਲਦੇ ਆ। ਜਿਸ ਟਾਈਮ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਏਅਰਪੋਰਟ ਤੇ ਪਹੁੰਚਦੇ ਆ, ਉਸੇ ਟਾਈਮ Corona Positive.
हालाँकि यात्रियों के रिश्तेदारों के विरोध का एयरपोर्ट प्रशासन पर कोई असर नहीं हुआ और उन्होंने सभी को एंबुलेंस के जरिए उनके जिलों के क्वारंटीन सेंटरों में भेजने की तैयारी शुरू कर दी, जिसके लिए एयरपोर्ट के बाहर बड़ी संख्या में एंबुलेंस भी पहुँच गई।
160 लोगों का टेस्ट किया गया, 125, 125 गॉट पॉजिटिव।
वहीं एयरपोर्ट पर यात्रियों के रिश्तेदारों का हंगामा बढ़ता देख वहाँ सुरक्षा बढ़ा दी गई। और ये तो विदेश से लौटे लोगों की बात है, देश के अंदर भी पिछले 10 दिनों में कोरोना के नए मरीजों की संख्या में बड़ा उछाल देखने को मिला। स्वास्थ्य मंत्रालय की ओर से जारी आंकड़ों के मुताबिक पिछले 10 दिनों के अंदर कोरोना के नए मामलों की रफ्तार 15 गुना तक बढ़ गई। 27 दिसंबर को कोरोना के करीब 6000 मामले सामने आए थे और 10 दिनों में यह आंकड़ा बढ़कर 90,000 के पार पहुँच गया। यही नहीं, इन 10 दिनों में 10% से ज्यादा साप्ताहिक पॉजिटिविटी दर वाले जिलों की संख्या 2 से बढ़कर 41 पहुँच गई। और अगर बात सिर्फ नए साल के 5 दिनों की करें तो अब तक कोरोना के करीब 2.5 लाख नए मामले सामने आ चुके हैं, जिनका बोझ अस्पतालों पर पड़ना शुरू हो गया है। वहाँ कोरोना मरीजों के बेड भरने का सिलसिला तेजी से जारी है। मुंबई में जहाँ एक हफ्ते पहले तक कोरोना मरीजों के लिए रिजर्व 2% बेड ही भरे थे, वहीं अब यह आंकड़ा 50% तक बढ़ चुका है। इस बीच खबर है कि महाराष्ट्र में अगर कोरोना मरीजों के 40% बेड, बेड भर जाते हैं तो राज्य में लॉकडाउन लगाने पर उद्धव सरकार गंभीरता से विचार करेगी। वहीं दिल्ली के भी अलग-अलग अस्पतालों में कोरोना मरीजों के लिए रिजर्व 700 से ज्यादा बेड अब तक भर चुके हैं और केजरीवाल कर, सरकार ने सभी निजी अस्पतालों में 40% बेड कोरोना मरीजों के लिए रिजर्व करने का आदेश भी दिया है। मध्य प्रदेश में कोरोना मरीजों के बेड के भरने का यह आंकड़ा ढाई हजार के करीब पहुँच चुका है, तो बिहार में भी इसमें तेजी से इजाफा हो रहा है। एक दिन पहले वहाँ अलग-अलग अस्पतालों में तिरसठ बेड कोरोना मरीजों से भरे थे, तो अगले ही दिन यह संख्या बढ़कर 90 के करीब पहुँच गई। लेकिन इसके बावजूद कई जगहों पर लोग लापरवाह होने से बाज नहीं आ रहे। कोरोना पर शिकंजा कसने के लिए मध्य प्रदेश के जबलपुर में पुलिस ने नियम तोड़ने वालों पर सख्ती फिर बढ़ा दी। तेजी से बढ़ रहे कोरोना मरीजों की संख्या पर ब्रेक लगाने के लिए पुलिस प्रशासन ने रोको टोको अभियान को दोबारा शुरू कर दिया।
जिसके तहत शहर के अलग अलग इलाकों में पुलिस वाले तैनात कर दिए गए और जो लोग उन्हें बिना मास्क के दिखे उनका उन्होंने चालान काटा।
दोपहिया वाहन चालक बिना मास्क के घूम रहा है, उन्हें लगातार यहाँ पर रोकने की कार्रवाई की जा रही है।
चाहे टू व्हीलर सवार हों या कार सवार, पुलिस वालों ने लापरवाही बरत रहे लोगों के चालान काटने में कोई कोताही नहीं बरती।
वार्निंग दे रहे हैं और रसीद भी काट रहे हैं।
जबलपुर में मास्क नहीं लगाने वालों का सौ रुपए का चालान काटा जा रहा है। वहीं कोरोना से निपटने के लिए कुछ राज्यों ने सख्त पाबंदियां लागू कर दी हैं। कई राज्यों की तरह बिहार में भी कोरोना मरीजों की तादाद तेजी से बढ़ रही है, जिसे देखते हुए बिहार सरकार ने पूरे राज्य में नाइट कर्फ्यू लगाने का फैसला किया। यह नाइट कर्फ्यू रात 10 बजे से सुबह 5 बजे तक जारी रहेगा। इसके अलावा पूरे राज्य में सिनेमा हॉल, स्विमिंग पूल, चिड़ियाघर और मॉल पूरी तरह बंद रहेंगे। भीड़ को कम करने के मकसद से किसी शादी समारोह में 50 लोगों को और अंतिम संस्कार में 20 लोगों को ही शामिल होने की इजाजत दी गई। बिहार के अलावा तमिलनाडु में भी नाइट कर्फ्यू का ऐलान किया गया, जो रात 10 बजे से सुबह 5 बजे तक जारी रहेगा। इतना ही नहीं, तमिलनाडु में रविवार यानी 9 जनवरी को पुणे लॉकडाउन, पूर्ण लॉकडाउन का फैसला भी किया गया। इसी तरह छत्तीसगढ़ सरकार ने फैसला किया कि जिन जिलों में कोरोना मरीजों के बढ़ने की दर 4% से ज्यादा है, वहां नाइट कर्फ्यू लगाया जाएगा। साथ ही उन जिलों में सभी रेस्टोरेंट, होटल, सिनेमा हॉल और स्कूलों को भी बंद रखने का आदेश दिया गया। इसके अलावा दिल्ली में कोरोना नियम तोड़ने पर दो बड़े बाजार बंद कर दिए गए। इनमें एक दिल्ली के सोनिया विहार इलाके में और दूसरा मुकुंद विहार इलाके में। लेकिन बंदिशों की इन खबरों के बीच मुंबई के कांदिवली इलाके से चौंकाने वाला एक वीडियो सामने आया। वहां कोरोना नियमों का उल्लंघन कर एक लड़के ने अपने दोस्तों के साथ मिलकर बीच सड़क पर जन्मदिन का जश्न मनाया। ये घटना 3 जनवरी की बताई गई, जब उस लड़के ने देर रात बीच सड़क पर अपना जन्मदिन मनाया। इतना ही नहीं, सामने आए वीडियो में दिखा कि उस लड़के ने तलवार से एक नहीं बल्कि 3 केक काटे। इस दौरान उसके कई दोस्त उसके साथ मौजूद रहे। हैरानी की बात यह रही कि किसी ने भी कोरोना नियमों की परवाह नहीं की। यही वजह रही कि जानकारी मिलते ही पुलिस ने उन पर एक्शन ले लिया।
गुना दाखिल किया उनके ऊपर और उसमें उनको दोनों को अरेस्ट किया।
बताया गया कि जिसका जन्मदिन था उसके किसी दोस्त ने केक काटने के लिए उसे तलवार दी थी, जिसे पुलिस ने अपने कब्जे में ले लिया। इस बीच महाराष्ट्र सरकार ने कोरोना मरीजों की संख्या तेजी से बढ़ने पर जीनोम सीक्वेंसिंग टेस्ट ही बंद कर दिया, जिसके पीछे वहां के स्वास्थ्य मंत्री ने यह दलील दी कि राज्य में जितने कोरोना के मरीज हैं उनमें 55% ओमिक्रॉन के हैं और ओमिक्रॉन के इन मरीजों में लक्षण भी काफी कम है, जबकि ओमिक्रॉन का पता लगाने के लिए जो जीनोम सीक्वेंसिंग टेस्ट होता है उसकी रिपोर्ट आने में 5 से 7 दिन लग जाते हैं। इसलिए अब यह टेस्ट ही बंद कर दिया गया और जिस मरीज की जैसी तबीयत होगी उसी हिसाब से उसका इलाज किया जाएगा। वहीं ब्रिटेन में तेजी से बढ़ रहे कोरोना मरीजों के बीच वहां की सरकार ने यात्रा नियमों में कुछ बदलाव कर दिए, जिसके बाद फ्लाइट से ब्रिटेन पहुंचने वालों के लिए 7 जनवरी से कोरोना टेस्ट कराना जरूरी नहीं रहेगा।
यानी कि ब्रिटेन जाने से पहले यात्रियों को कोरोना की जांच नहीं करानी पड़ेगी। साथ ही ब्रिटेन पहुंचने के बाद उन्हें क्वारंटीन भी नहीं रहना होगा। हालांकि जिन लोगों ने अपना वैक्सीनेशन पूरा कर लिया है, यह नियम उनके लिए ही लागू होगा। लेकिन इंग्लैंड पहुंचने के दो दिन के अंदर लोगों को रैपिड टेस्ट कराना अभी भी जरूरी है, जबकि रैपिड टेस्ट में पॉजिटिव मिलने के बाद आरटीपीसीआर टेस्ट से उसकी पुष्टि के नियम को खत्म करने का फैसला लिया गया है, जो कि 11 जनवरी से ब्रिटेन में लागू हो जाएगा।